आज हम बहुत ही आसान तरीके से roti ka nasta बनाएंगे। अगर घर में रोटी ज़्यादा बन जाते हैं या फिर बच जाते हैं तो आप रोटी का यह नाश्ता बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये एकदम नया नाश्ता है। अगर बच्चे रोटी नहीं खा रहे हैं तो इस नाश्ते को बहुत ही शौक से खाएंगे।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो रोटी लिया है। आप रोटी ताज़ा या बासी कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने दो रोटी लिया है। तो इस बड़े बर्तन में हम आधा कप दही डालेंगे। दही एकदम ताज़ा है, खट्टे नहीं है। दही को पहले हम अच्छे से फेंट लेते हैं। दही फेंटने के बाद अब इसी में आधा कप पानी डालेंगे। अब इसी में हम दोनों रोटी को तोड़कर डालेंगे। रोटी एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर डालेंगे, जिससे रोटी आसानी से फूल जाए। रोटी को दही में अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसे हम इसी तरह पाँच मिनट के लिए साइड में रखेंगे, जिससे रोटी अच्छे से फूल जाए। पाँच मिनट बाद रोटी अच्छे से फूल गया है। अब इसे हम जार में डालकर पीसेंगे। तो पूरे रोटी दही को हम जार में डालेंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी के पीस लेते हैं। रोटी को पीसने के बाद अब उसी बाउल में हम वापस निकालेंगे। जो इसमें रोटी के बैटर लगे हैं, इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर निकाल लेते हैं। अब इसी में हम डालेंगे आधा कप सूजी। सूजी को हम अच्छे से मिला लेते हैं। एकदम बारीक वाला सूजी है। अगर आप मोटा वाला सूजी ले रहे हैं तो आप इसे रोटी के साथ जार में डालकर पीस लें। सूजी को मिलाने के बाद अब बैटर को हम साइड में रखेंगे। बैटर को हम इसी तरह ढककर 10 मिनट के लिए साइड में रखेंगे। तब तक हम नाश्ते के लिए चटनी बनाएंगे। जार में डालेंगे आधा कप दही। यहाँ पर हमने दो उबला आलू काट कर लिया है। आप देख सकते हैं आलू पके हुए हैं, तो पूरे आलू को हम जार में डालेंगे। इसी में हम दो हरी मिर्च डालेंगे। इसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और चटनी को पीस लेते हैं। चटनी हमने बना लिया है। अब इसे एक बर्तन में निकालेंगे। अब हम चटनी के लिए तड़का बनाएंगे। तो पैन में दो छोटी चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। इसमें आधी छोटी चम्मच राई, आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। राई जीरा को पहले अच्छे से चटका लेते हैं, जिससे राई में कच्चा पन्ना रहे, अच्छे से भुन जाए। अब इसी में थोड़े से करी पत्ता डालेंगे और दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे। करी पत्ता को अच्छे से मिला लेते हैं। अब ये तड़का तैयार है, इसे हम चटनी में डालेंगे। जो चटनी हमने बनाया था उसी में डालकर मिला लेते हैं।
चटनी हमारा नाश्ते के लिए तैयार है। अब इसे हम ढककर साइड में रखेंगे। अब नाश्ते के लिए हम सब्जियां पकाएंगे। तो पैन में दो छोटी चम्मच तेल फिर से डालेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डालकर भूनेंगे। जीरा भुन गया है। अब इसी में दो कटे हुए प्याज डालेंगे। प्याज को हमने इस तरह से स्लाइस में काट कर लिया है। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसी में एक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ लौकी डालेंगे। अब सारे सब्जियों को हम इसी तरह चलाते हुए पकाएंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। सब्जी को हम नरम होने तक पका लेते हैं। गैस को हमने मीडियम में किया है। थोड़ी देर सब्जियों को पकाने के बाद अब इसी में आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डालेंगे। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं और आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब सारे चीज़ों को सब्जी में मिलाते हुए पकाएंगे। इसमें हमने जो नमक डाला है, नमक डालने से सब्जी जल्दी से पक जाते हैं। सब्जी पकाने में समय कम लगेगा, लेकिन इसे हम बराबर चलाते रहेंगे जिससे जो सब्जी पानी छोड़ेगा वो जल जाए। सब्जी को पकाकर हमने तैयार कर लिया है। अब सब्जी को हम प्लेट में निकालेंगे। अब सब्जी को हम साइड में रखेंगे। अब हम बैटर को देख लेते हैं। दस मिनट के बाद बैटर यहाँ पर फूल गया है। बैटर फूलने के बाद गाढ़ा हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर पतला करेंगे। इसी में थोड़ा सा नमक डाल देते हैं स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा पानी डालकर मिला लेते हैं। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि बैटर हम बहुत पतला नहीं बनाएंगे। नाश्ते के लिए इस तरह का बैटर हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसका हम नाश्ता बनाएंगे। चलते हैं गैस की तरफ। नाश्ता बनाने के लिए गैस पर हमने तवा रख दिया है। तवे पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और तवे को अच्छे से गर्म करेंगे। तवा गर्म हो चुका है। अब इस पर हम थोड़ा सा पानी का छींटा लगाएंगे। इसके बाद पानी को पोंछ लेते हैं। अब इस पर हम बैटर को डालकर फैलाएंगे। तो एक बार बैटर को चला लेते हैं। अब तवे पर हम एक कलछी बैटर डालकर डोसा जैसा बना लेते हैं। जिस तरह से हम डोसा बनाते हैं उसी तरह हम इसको भी फैलाकर बनाएंगे। जब तक इसके ऊपर से कलर चेंज ना हो जाए तब तक इसे हम धीमी आंच पर सेकेंगे। अब आप देख सकते हैं ऊपर से इसका कलर चेंज हो गया है। इसके ऊपर से हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे। जब तक ये सुनहरे रंग में ना हो जाए तब तक इसे हम नहीं मोड़ेंगे। अब ये नीचे की तरफ से सुनहरे रंग में पक चुका है। तो यहाँ पर हमने जो सब्जियाँ बनाया है, अब इसके ऊपर हम एक चम्मच सब्जी रखकर इसे रोल कर लेते हैं। जितना सब्जी आपको पसंद है उसी हिसाब से आप सब्जी को रखें।
आप देख सकते हैं पहला डोसा हमारा तैयार है। इसी तरह हम और भी डोसा बनाएंगे। ध्यान रखें, इस नाश्ते को बनाने के लिए पहले तवा को अच्छे से गर्म करें, फिर पानी के छींटे लगाकर पोंछ लें, फिर इसके बाद बैटर को डालकर फैला दें और जब नीचे की तरफ से अच्छे से पक जाए तब इसे मोड़ें। बहुत ही आसान नाश्ता है और बहुत ही बढ़िया बनता है। इसको सेकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। एक डोसा सेकने में चार से पाँच मिनट लग जाते हैं। ये दूसरा वाला डोसा हमारा तैयार है। इसी तरह से हम पूरे बैटर का डोसा बना लेते हैं। यहाँ पर हमारा roti ka dosa तैयार है और इसके साथ हमने दही आलू का चटनी बनाया है। बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट नाश्ता बना है। इसको हम तोड़कर दिखाते हैं। अगर आपको नाश्ते में कुछ न समझ में आए तो आप इस नाश्ते को जब चाहें तब बना सकते हैं। आप भी इस तरह से roti ka nasta ज़रूर बनाएं। घर में जो बच्चे रोटी नहीं खाते हैं वो भी इस नाश्ते को बहुत शौक से खाएंगे।